हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बहुत दिनों बाद मैं ऐसे सामने से वीडियो शुरू कर रही हूँ, वरना पूरे त्योहारों में फिर अंशु आई, फिर बड़ा ऐसे हो रहा था कि वॉइस ओवर में ही शुरू हो रहा था, सामने से ज़्यादातर नहीं हो पा रहा था। तो आज मैंने सोचा कि चलो <clears throat> वीडियो ऐसे शुरू करते हैं। बिंदी टेढ़ी हो रही थी, उसको ठीक किया। और कल ना काजल लगाया था ना, हम देखने गए थे बहू, जिस जहाँ हम खाना खाने गए थे और मतलब शादी थी गाँव में, उनकी बहू देखने गए थे, तो काजल लगाया था। मैंने कहा चलो हम भी बहू देखने जा रहे हैं, हम भी बहू हैं तो थोड़ा सा सुंदर सुंदर बन के जाते हैं। रात मैंने मुँह नहीं धोया क्योंकि ठंड वंड हो रही थी और इसलिए। और मुझे इस तरह का काजल अच्छा लगता है। पता है मैं क्या करती थी पहले, रात में काजल लगा के सो जाती थी, फिर जब सुबह को, क्योंकि दिन में लगाओ ना तो यहाँ तक आ जाता है, डार्क सर्कल है मुझे बहुत ज़्यादा, तो वो और ज़्यादा काले काले लगता है, तो मैं रात को लगा लेती हूँ। तो आज बहुत दिनों बाद मेरे आपसे बहुत सारी बातें करने को दिल कर रहा है, जो कि मैं नहीं कर पाऊँगी क्योंकि अभी मुझे ऊपर जाना है, रश्मि कलेक्शन का काम करना है। बहुत आराम ले लेके मैंने रश्मि कलेक्शन का काम कर लिया है और यही वजह है, ये आराम ही मेरी वजह है रश्मि कलेक्शन को बाहर लेकर जाने की, क्योंकि घर पर रहकर नहीं हो पाता, नहीं हो पाता। क्योंकि हम क्या सोचते हैं, चलो ये पहले कर लें, ये चीज़ कर लें, ये ऐसे कर लें, बाद में वहाँ क्या होगा, डेली जाना होगा, कुछ भी हो जाए वो मेरी एक जॉब हो जाएगी, मुझे डेली जाना होगा। तो इस वजह से मैं वहाँ करना चाहती हूँ ताकि मेरे काम में कोई रुकावट ना आए। ये मेरा जो है सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि जब आप काम कर रहे हो तो पूरी शिद्दत से करो, मेहनत से करो, फिर वो होगा, देखा जाएगा कैसा चलेगा कैसा नहीं चलेगा। मेहनत करेंगे तो उसका फल तो मिलेगा ही मिलेगा, देर से मिले जल्दी मिले जैसे भी मिले। और जब हार का डर ना हो ना मन में, तो जीतने का मज़ा नहीं आता। तो हारने का डर तो होना ही चाहिए, जैसे है अभी कैसे होगा कैसे होगा, तो बहुत अच्छा रहता है। तो चलो भाई चलते हैं। और मेरे बाल सफ़ेद हो रहे हैं, जो कि मेरे पूरा एक साल हो गया बालों में मेहंदी लगे हुए, एक साल नहीं डेढ़ साल हो गया। हम्म, नहीं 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 डेढ़ साल भी नहीं हुआ यार। मैं नरेश भैया की बेटी की शादी में गई थी अप्रैल में, तब लगी थी। ज़्यादा दिन नहीं हुए, आठ नौ महीने हुए। <laughs> ज़्यादा दिन नहीं हुए, महीने हुए। तो चलते हैं, उठते हैं, ब्लीच कर लो तो ये गोल्डन गोल्डन से बाल दिखते हैं। गुड्डू मुझे बहुत गुस्सा करती है जब ये दिखते हैं, कहती मम्मी इन्हें हटवा दो आप। अब हटवाने के लिए आप लोग मना करते हो, ब्लीच के लिए गुड्डू मना करती है। अब मैं क्या करूं बताओ आप लोग। ब्लीच मैं ऐसे तो कराती नहीं हूँ, रोज़ रोज़ करवा चौथ पे कराई थी, और अब तो पता नहीं कब होगी, होगी ओपनिंग पे होगी। और यार पता है क्या, मैं बार बार ये बात आपके साथ करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है।
और आप लोग आओगे ओपनिंग पे कमेंट करो कौन कौन आएगा। मैं एड्रेस दूँगी और पता है क्या है, मैंने ना एक चीज़ सोची हुई है। ये सारी बातें मैं बाद में करूँगी। पहले मैं ऊपर का काम कर लूँ, नहा लूँ, चाय वाय तो हो चुकी है, बच्चे जा चुके हैं, खुशी के भी कॉलेज शुरू हो गए थे मंडे से तो वो मंडे से जा रही है। बच्चे तो उससे पहले से ही जाने लगे थे, दिवाली की छुट्टी ख़त्म हुई थी। मेरे ख्याल से बुधवार से ही जा रहे हैं, पिछले बुध या बृहस्पति से। तो चलो फालतू बातें नहीं करती हूँ, बाद में करूँगी बैठ के, बहुत सारी बातें करनी मुझे आपके साथ। अगर याद रहा तो अभी तो याद आ रहा है, बाद का नहीं पता। ये वाला वीडियो देखूँगी, फिर सोचूँगी क्या बात करनी देखिए दिमाग से निकल जाता है। तो चलो, मिलती हूँ थोड़ी देर में।
सोचा था बहुत सारी बातें करूँगी आप लोगों से, लेकिन देखो मैंने कहा था ना मैं भूल जाऊँगी बाद में। तो अभी जो है मैंने काम किया बहुत सारा, उसके बाद जो है मैंने खाने के लिए दाल भी चढ़ा दी थी किचन में, चावल छौंक दिए थे, दाल छौंक दी थी। उसके बाद काफ़ी टाइम बच रहा था, पच्चीस तीस मिनट बच्चों के आने में, तब मैंने फ्रिज खोला और मैंने देखा संतरे आए हैं। संतरे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, खट्टे मीठे से संतरे, मतलब बहुत ज़्यादा खट्टापन भी ना हो लेकिन हल्का सा खट्टापन हो और मीठे से भी हो, तो खट्टे मीठे के वाले संतरे थे और बिल्कुल वही टेस्ट था जो मुझे चाहिए। तो मैं दो संतरे लेकर आई थी और दोनों का टेस्ट वही था और दोनों मैं गप कर गई, खा गई मैं दोनों संतरे। और पता है इस टाइम ना ये चीज़ें खानी चाहिए संतरे वगैरह, क्योंकि सर्दियों में ना हम लोग पानी पीना बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं, बिल्कुल नहीं पीते हैं। तो क्या होता है ना शरीर में फिर पानी तो चाहिए ही चाहिए, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, है ना। तो उसको पूरा करने के लिए आप इस तरह के फ्रूट खाओ ना तो ठीक रहता है। पानी मैं भी बहुत कम पीती हूँ, मैं जब मुझे याद आता है ना यार पानी पीती हूँ, मैं फटाफट पानी पीती हूँ, मैंने कहा मैंने पिया ही नहीं। फिर यहाँ पे मैं आपको दिखाने लगी थी कि देखो मैंने दाल चावल बना दिए थे और अभी जो है तन्मय को दे दिए हैं। विपिन तो नहीं खाएंगे आज, गांव में एक और शादी है वो वहाँ गए हैं, बस मैं और बच्चे हैं। गुड्डू ने खाया नहीं, वो सो गई कि मैं थोड़ी देर में खाऊंगी। तन्मय ने लिया, मैंने लिया, आप लोग भी आ जाइए, आप लोग भी खा लीजिए। और इस तरीके से हाथ से दाल चावल खाना, साथ में अचार ले लिया मम्मी के हाथ का, ओहो हो हो, अभी भी मुंह में पानी आ गया देखकर और बताते हुए, एक्सप्लेन करते हुए। बहुत टेस्टी लगते हैं। दही थी लेकिन मैंने रायता वगैरह कुछ नहीं बनाया, मैंने कहा नहीं मैं नहीं बना रही, ठीक नहीं है, फिर तन्मय मानेगा नहीं, तन्मय भी लेगा। फिर हमने खाना खाया, सिंक भर के बर्तन हो गए थे जो मैं टोकरे में मांज भी चुकी हूँ, और ये कुकर कुकर रह गया है। सिंक भर के मतलब जैसे बच्चों के टिफ़िन हो गए और जो बर्तन खाना बनाया है वो हो गए, फिर जिसमें खाया मैंने तन मैंने वो, मतलब बहुत सारे बर्तन हो गए थे। तो मैंने कहा चलो इन सबको साफ़ कर देते हैं साथ के साथ, क्योंकि मुझे जो है फिर थोड़ा सा और काम भी है, घर के साथ साथ बाहर का भी काम है, बाहर मतलब ऊपर का भी काम है। तो यहाँ पे बस मैं ये सारी चीज़ें करके फिर मैं अपने उस काम पे करूँगी, उस काम को देखूँगी। और जब मैं पता है यहाँ से बाहर जाया करूँगी अपने काम के लिए तो मैं दोपहर में नहीं आया करूँगी, मैं सीधा शाम को आया करूँगी, एक टाइमिंग सेट करूँगी जाने की और आने की। वैसे मैंने कर ली है सेट, मैंने सोच लिया है ग्यारह बजे के करीब जाऊँगी और गर्मियों की टाइमिंग अलग रहेगी, सर्दियों की टाइमिंग अलग रहेगी, क्योंकि गर्मियों के दिन ना बड़े होते हैं। तो देखते हैं और कस्टमर का भी देखते हैं कैसा रहता है कैसा नहीं रहता है। बाकी अपना ऑनलाइन तो चलता रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे रश्मि ऑनलाइन नहीं करोगी ये वो, करूँगी। ऑनलाइन ही शुरू किया था, ऑनलाइन तो हमेशा ही रहेगा, लेकिन अब जो है ऑफलाइन भी हो जाएगा, ये है बस और कुछ नहीं कि भाई जैसे कुछ कस्टमर हैं आना चाहते हैं तो वो बेधड़क कभी भी किसी भी टाइम किसी भी क्षण आ सकते हैं। फ़ोन नंबर वगैरह या सारी चीज़ें उनको दी जाएंगी ताकि वो कभी बाई चांस मैं ना भी हूँ, क्योंकि मैं काम के सिलसिले में बाहर गई हूँ या घर आ गई हूँ, तो वहाँ पे हम जो है लड़का वगैरह भी रखेंगे दुकान पे, जो देखे मेरे बाद अ, मैं नहीं हूँ वो अटेंड करे। तो वहाँ तो आपको चौबीस घंटे चौबीस घंटे तो नहीं आठ दस घंटे खुली मिलेगी। उसके बाद जो है मैं आई बर्तन वर्तन करने के बाद आ गई इस वाले कमरे में। ये मैंने ना जो मैं लेकर आई थी ये मैंने सब वॉश कर दिए हैं, इनको मैं बेड में रख दूँगी, ये सूख जाएं अच्छे से। फिर क्या होगा ना, जब भी कोई आए इनको निकालो, यूज़ करो और रख दो। डेली मैं बाहर में इसलिए नहीं निकाल रही क्योंकि अलग से ना अलमारी होनी चाहिए जिसमें आप ये सारा सामान रख दें। अब किचन तो पहले ही भरी पड़ी है, तो मैंने सोचा कि चल, और वैसे भी हैं जैसे नमकीन बिस्कुट वाले और भी है मेरे पास, बस वो थोड़े पुराने हो गए थे, तो मैं ये नया सेट ले आई थी, ये मुझे बहुत पसंद आ गया था देखते ही। तो ये ना तीन एक जैसे हैं और एक अलग है। ये मुझे कांच वाला भी पसंद आ गया था, तो मैंने कहा चलो, उन्होंने बोला ये साथ में मिल जाएगा। इसके साथ ये लकड़ी वाली ट्रे आई थी जिस पे ये मैंने गुलदस्ता रखा हुआ है, पोट रखा हुआ है, और ये भी मुझे बहुत सुंदर लगा था। ये भी मैं अभी लाई थी, आप लोगों को दिखाया ही नहीं, तो सोचा चलो अभी दिखा देती हूँ। बहुत सुंदर लगा था ये मुझे। तो मैंने ये जो लकड़ी वाली ट्रे है ना इसी के ऊपर रख दिया है ये, और ये ट्रे इसी के साथ की है, जो ये है बाउल वगैरह रखे हैं साइड में उसके साथ की है। तो ये ट्रे तो मैं भारी रहने दूँगी। और ये जो मेरे कांच की बर्नी वगैरह हैं इनको मैं यहाँ पे थोड़ा ठीक से सेट कर दूँगी। तन में बैठ जाता है ना तो वो थोड़ा आगे पीछे कर देता है। ये वाले भी है मेरे पास नमकीन बिस्किट वाले कांच के, एक और है प्लास्टिक का पूरा सेट। प्लास्टिक वाला तो मैं कम ही यूज़ करने लगी हूँ अब तो, मुझे इस बार भी ना मैं इसीलिए थोड़ा सा कांच की तरफ ही गई, कांच वाला ही लिया। और ये जो कांच की बर्नियाँ हैं इसमें जो जैसे उसमें सामान था ना मैंने इसमें खाली कर दिया था। ये खजूर रखे हुए हैं, ये खाएंगे, अच्छे लगते हैं ना खजूर, मुझे बहुत पसंद है। और ये कन्नू ने दी थी तन्मय को चॉकलेट, ये तीन बच रही थी, ये मैंने इस कॉफ़ी की छोटी सी डब्बी के अंदर डाल के यहाँ रख दी है। कितनी प्यारी लग रही है ना रखी हुई। और मुझे हैरानी है कि किसी ने भी नहीं खाई है, जब ये पहले खूब खाई, जब ये इसमें रख दी तीन बची हुई तो कोई नहीं खा रहा, या फिर निगाह नहीं गई तन्मय की अभी तक, या फिर उसने खोलने की कोशिश नहीं की, मुझसे डर गया।
और कवर डाला है ना इस पर डाइनिंग टेबल पे तो बड़ी रौनक सी आ गई है इस कमरे में कवर डालती डाइनिंग टेबल पे, बदल सा गया ये कमरा। कवर है भी काफ़ी सुंदर। फिर मैं आ गई थी बाहर, कुछ कपड़े थे जो धुले थे तो उनको जो है मैंने स्टैंड पे भी डाला हुआ है और ऊपर छत पे भी डाला हुआ है कपड़ों को। तो स्टैंड थोड़ा धूप में किया और ये जो मेरा मनी प्लांट है ना, ये टाइल पे तो इतना चिपकता नहीं है जितना ये वैसे चिपक जाता है मतलब कैसे बताऊँ, कैसे भी नहीं। नॉर्मल टाइल के अलावा जो नॉर्मल फर्श सा होता है ना, उस पर ये पकड़ बना लेता है। तो उसको ठीक किया, फिर ऊपर आई, ऊपर कपड़े वगैरह देख रही हूँ कौन से सूख गए, कौन से गीले हैं। नीचे लेके जाऊँगी, चाहे गीले हों चाहे सूखे हों। सूख तो सारे ही गए, बस एक आधा है लोवर वगैरह जो जेब गीली रह जाती है वो, तो उनको भी नीचे ले जाके नीचे डाल दूँगी, क्योंकि अब कौन इनको देखता फिरेगा। वैसे भी मैं फिर बैठ जाऊँगी ना एक बार अपने काम पे, तो मुझे टाइम नहीं मिलता फिर, और मैं भूल जाऊँगी और ये बाहर ही रह जाएंगे। तो इसीलिए सारे कपड़े उठा के मैं आ गई हूँ नीचे। और मेरे जो प्लांट्स हैं ना, मैं उनको भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। पता क्या, बहुत सारी चीज़ें ना आप एक साथ नहीं कर सकते हैं, आप ना उलझे से रह जाते हैं, फिर उसको ध्यान देना, उसको ध्यान देना, ये वो। और ये लड़की यहाँ पे कर रही है अपनी चॉकलेट गरम।
किस किस के बच्चे करते हैं पता नहीं।
आपके।
बंद किए बगैर खोल लिया उसको। नहीं होने का भाई वो। गुड्डू अगर ये खराब हो गया ना फिर बताऊंगी। हो गया खराब। हो।
ये यहाँ पे करी थी चॉकलेट गरम और मैं यहीं पे खड़े होके बना रही थी चाय, क्योंकि खुशी आने वाली है। वैसे तो अधिकतर वही बनाती है, पीते हैं, फिर मुझे थोड़ा सा काम है, मेरी टाइमिंग है, तो मुझे उस हिसाब से मैंने कहा पहले मैं ही बना लेती हूँ चाय, उसके लिए भी और अपने लिए भी। कई बार बना भी लेती हूँ। वैसे तो इस चाय का सारा काम गुड्डू ने किया था, बस मैंने आके दूध डाला। मैंने उसको मना कर दिया था, मैंने कहा दूध का बड़ा भगोना उठाएगी, गिर गया तो बस मेरा और काम बढ़ जाएगा। और चाय मैंने डाली थी, बस ये काम किया था। बाकी चीनी, चाय की पत्ती, पानी, तुलसा जी का पत्ता, अदरक, सब कुछ उसने किया। फिर उसके बाद मैं और खुशी चाय पीने बैठ गए हैं। खुशी भी आ गई थी, उसने चेंज कर लिया था। उसकी टाइमिंग तो मुझे पता होती है कि साढ़े पाँच बजे के बाद वो कभी भी आ जाती है, कई बार वो पाँच बजे भी आ जाती हैं। और यहाँ पे ये लड़की आ गई है चॉकलेट खिलाने के लिए हमें। ये बस इसको लग रहा था ज़रा सा सा टेस्ट करो, ज़रा सा सा टेस्ट करो, तो इसने हमें टेस्ट करा ही दी थी, मुझे भी और खुशी को भी, दोनों को। कह रही थी इतनी सी टेस्ट कर लो।
और ले लूँ मैं अपना, ऊपर जा रही हूँ, शाम के छः बज रहे हैं। खुशी बर्तन मांज रही है, जो चाय के बर्तन हुए हैं और उसका लंच बॉक्स है, एक आधा बर्तन और हो सकता है। और यहाँ पे ये पढ़ रही है, ये अभी सो के उठी थी, अभी बैठी। कल और परसों की छुट्टी है तो क्यों कर रही है? चलना ऊपर मेरे साथ। नहीं चल रही ना? पक्का पक्का पक्का? तो मेरी बेटी नहीं है। तू मेरा, तू मेरा, तू मेरा भाई नहीं है। नहीं चल रही?
क्या है यार, मेरे को जा रहे हो क्या आप?
लास्ट छह बज गए यार, छोड़ के आ जा मुझे ऊपर।
जाओ, ये जा रही है।
दीदी बर्तन मांजी है।
चल सड़ी हुई। वीडियो स्टार्ट किया था, यहीं बैठ के किया था। और आज है नेक्स्ट डे है, कल मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर पाई, काम थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था। और आज है देव उठनी एकादशी और तुलसी विवाह का दिन भी होता है आज, उनकी शादी कराई जाती है, विवाह करा जा, कराया जाता है शालिग्राम जी के साथ। शायद मैं सही बोल रही हूँ। और मैंने कभी नहीं किया, मेरी मम्मी करती हैं। मम्मी क्या मतलब काफ़ी सारे लेडीज़ हैं, वो मिल के करती हैं मंदिर में और बहुत अच्छा लगता है। मेरा दिल करता है जब मम्मी ये सारी चीज़ें बताती हैं कि काश मैं भी जाऊँ, मैं भी देखूँ वो लोग कैसे करते हैं। यहाँ इतना नहीं होता है और हमारे उधर तो बरामदे में, कमरे में वो भी बनाते हैं उससे गेरुए से, लेकिन मैं नहीं कर पाऊँगी। तो पिछले साल किया था, इस साल शायद नहीं कर पाऊँ, मम्मी से पूछूँगी अभी ना। और और क्या बताने वाली थी? हाँ आज के दिन जैसे हमारे यहाँ तो ऐसे बोलते हैं ना, देव उठ, उठो देव, जागो देव, बैठो देव, इस तरह का एक गाना है, वो गाते हैं। आप हंस रहे होंगे मेरे ऊपर। और एक चीज़, आज के दिन ना हमारे यहाँ साई शुरू हो जाते हैं, आज के दिन से शादियाँ होनी शुरू हो जाती हैं। बोलते हैं अब तक देव सो रहे थे, अब देव उठे हैं, तो अब जो है शादियाँ शुरू होंगी। यहाँ पर क्या है, यहाँ दशहरे से शुरू हो जाती है शादी। दशहरे वाले दिन आ, मतलब हो जा, बिना सुजी साजी शादी होती है, उस दिन सुजवाई नहीं जाती। और हमारे यहाँ आज के दिन से शुरू होगी, बहुत शादियाँ होंगी अब यूपी की साइड। किस किस के यहाँ होता है? यूपी में तो पूरे यूपी में ऐसे ही होता होगा, बाकी हो सकता है चेंज भी हो, पर मेरठ, नोएडा, गाजियाबाद, बुलंदशहर, वहाँ यही मानते हैं कि देव उठाने एकादशी आ गई और अब जो है शादियाँ होंगी। हाय, शादियाँ अच्छी तो लगती हैं बहुत ज़्यादा, जाने का भी मन होता है कि यार शादी ये वो। अभी जैसे मेरे पास कमेंट आ रहा था, अंशु की शादी में जाओगे प्लीज़ जाना और व्लॉग बनाना। तो व्लॉग के लिए तो होता ही नहीं है कि मैं व्लॉग के लिए जाऊँ वहाँ व्लॉग बनाऊँ। हाँ गए हैं तो ज़रूर बनाते हैं, क्योंकि अंशु की शादी का ना मेरा नाइन्टी परसेंट ना है, मैं नहीं जा पा रही हूँ उसकी शादी में, क्योंकि मेरे बच्चों के जो टेस्ट हैं, यूनिट टेस्ट, पता नहीं कौन से टेस्ट हैं, वो हैं दो दिसंबर से शुरू, जो कि है नौ दिसंबर तक। तो उसकी शादी जो है कैंसिल है मेरा जाना। उसकी शादी वाले दिन भी बच्चों का टेस्ट है, तो बच्चों की पढ़ाई पहले है, बाकी सारी चीज़ें सेकंड नंबर पे हैं। तो इस वजह से मैं अपने घर भी नहीं जाती हूँ जब बच्चों के पेपर होते हैं, टेस्ट होते हैं। मुझे अपने काम के सिलसिले में जाना था जब इनके एग्ज़ाम चल रहे थे, हाफ ईयरली एग्ज़ाम सितंबर में, मैंने वो कैंसिल कर दिया था।
तो भाई अंशु को भी मैंने बता दिया, उसको मैंने यही बता दिया था क्योंकि डायरी में सारा कुछ इनका लिखा रहता है। देख ही लिया था पहले ही कि हाँ भाई एग्ज़ाम वो टेस्ट है और ये टेस्ट ऐसे हैं जिन, जो ज़रूरी हैं। बच्चों का तो स्कूल में अगर वैसा भी टेस्ट है ना, रिवीजन वाला, वो भी ज़रूरी होता है। तो ये तो फिर भी बहुत ज़्यादा वाले ज़रूरी हैं तो इनको तो कैसे छुड़वा सकते हैं, वरना जाते इंजॉय करते लेकिन अभी जो है नहीं जा पाएँगे। और ये मैंने इसलिए भी बताया भी बताया है क्योंकि फिर ना लोग अंशु को जाके कमेंट कर देते हैं कि आपने बुलाया नहीं या फिर मुझे बोलेंगे तो मैंने अभी बता दिया है। अब कोई बाद में भूल जाए उस चीज़ को, चलो दोबारा बता देंगे। तो मेरा जाना तो मुश्किल ही है, मुश्किल नहीं, नामुमकिन ही है, क्योंकि देखो इतनी दूर बच्चों को छोड़ के भी नहीं मैं जा सकती। पहले मैं गई थी भाभी के यहाँ पे, उनकी जब बहन के बेटे की शादी हुई थी बच्चों को छोड़ के एक रात के लिए, लेकिन वो हमारे घर से बहुत पास एरिया था सहारनपुर, और उनके पापा, बच्चों के पापा बच्चों के साथ थे। लेकिन इतनी दूर शादी में जाना आना, मतलब ये लगा लो कि छः सात घंटे जाना, छः सात घंटे आना नहीं हो पाएगा। फिर दो तीन दिन के लिए बच्चों को कैसे छोड़ दूँ, थोड़ा सा वो रहता है। और मैं इंजॉय करूँ शादी में, वो लोग यहाँ हों, उनका तो मन ऐसे ही रहेगा। तो इसीलिए मैंने कहा चलो छोड़ो यार, कोई बात नहीं। जबकि अंशु की शादी में जाने का मेरा बड़ा दिल था, बहुत सोचा हुआ था अंशु की शादी के लिए। जैसे कभी फ़ोन पे बात होती है अंशु और मेरी होती, जैसे पहले होती थी जब तक उसकी शादी वगैरह की डेट फाइनल नहीं हुई थी, तो मैं बोलती थी यार तेरी शादी में तो आऊँगी, बड़े मज़े करूँगी, इतने दिन पहले आ जाऊँगी, ऐसे करेंगे वैसे करेंगे। सब धरे के धरे रह गए अरमान। इसलिए पहले से कुछ नहीं सोचना चाहिए, सब रखा कर रखा रह जाता है। चलो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। कल मिलूंगी आप सबसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।